Hello friends, welcome back to your own channel financial Azadi. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बजट 2022-23 से एक एक्सपेक्टेशन के बारे में, जो कि ज़ीरोधा के मालिक Nithin Kamath पिछले 15 सालों से एक्सपेक्ट कर रहे हैं। दोस्तों, अगर ये एक्सपेक्टेशन पूरी हो जाती है तो ट्रेडर और इन्वेस्टर जो टैक्स अभी दे रहे हैं वो कम हो जाएगा। अगर आप एक ट्रेडर या इन्वेस्टर हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। आइए जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। लास्ट वीक Nithin Kamath जी का एक ट्वीट आया है जिसमें वो कह रहे हैं कि पिछले 15 से ज्यादा सालों से हर बजट के दिन मैं इस उम्मीद से जगा हूं कि ये कम हो जाएगा। केवल ज़ीरोधा के कस्टमर ही 2500 करोड़ रुपए सालाना stt, stampduty और जीएसटी में देते हैं। कामत जी कहना चाहते हैं कि एक ट्रेडर का पैसा मार्केट से ज्यादा टैक्स में जा रहा है और उसी को कम करने की उम्मीद उन्हें भारत सरकार से है। अगर भारत सरकार इसे मान लेती है तो हर एक ट्रेडर और इन्वेस्टर को इसका फायदा मिलेगा। तो पहले बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से Taxes share market में हैं। Goods and services tax GST की अगर बात करते हैं तो ये हमें ब्रोकरेज और ट्रांजैक्शन चार्ज पे 18% देना होता है। stampduty बाई करने पे ही लगती है, जो कि सीएनसी या डिलीवरी में 0.015% या 1500 रुपीज पर करोड़ और इंट्राडे में 0.003% या 300 रुपीज पर करोड़ देनी होती है। सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन चार्जेस stt, अगर डिलीवरी में हम इसकी बात करें तो बाई और सेल दोनों साइड हमें 0.1% ऑफ द ट्रांजैक्शन अमाउंट देना होता है। इंट्राडे में stt 0.025% देनी होती है और ये केवल सेल साइड ही होती है, तो इंट्राडे में stt चार्ज कम है डिलीवरी के मुकाबले। दोस्तों, Nithin Kamath जी ने इन्हीं तीनों टैक्स के बारे में बात की है। हालांकि और भी कई तरह के टैक्स हमें देने पड़ते हैं, आइए उन पे भी एक नजर डालते हैं। ट्रांजैक्शन चार्जेस जो कि एक्सचेंज द्वारा लिया जाता है, ये बाई और सेल दोनों साइड लगता है। इंट्राडे और डिलीवरी दोनों में ये सेम है। NSE 0.00325% of the total turnover और BSE 0.003% of the total turnover charge करती है। SEBI security board of India जो कि रेगुलेटरी है, share market के लिए रूल्स और रेगुलेशन बनाने का काम करती है। सेबी के जो चार्जेस हैं वो टेन रुपीज पर crore of the turnover है। टर्नओवर मतलब बाई और सेल दोनों साइड मिला के। डिपॉजिटर पार्टिसिपेंट dpcharges ये केवल डिलीवरी में ही लगता है। जिस दिन हम कोई स्टॉक सेल करते हैं तो 13.5% प्लस जीएसटी उस दिन हमें dpcharges देना होता है। ब्रोकरेज चार्जेस ये सभी ब्रोकर्स का अपना अपना अलग अलग होता है। ज़ीरोधा की अगर हम बात करें तो डिलीवरी में ज़ीरोधा कोई चार्ज नहीं लेता है और इंट्राडे में ट्वेंटी रुपीज या 0.03% कैपिटल गेन Taxes, अगर कोई शेयर आप एक साल से पहले सेल करते हैं तो ये शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में आएगा और आपको प्रॉफिट का 15% चार्ज देना होता है।
अगर कोई शेयर आप एक साल से ज़्यादा समय के बाद बेचते हैं तो longtermcapitalgaintax आपको देना होगा, जो कि प्रॉफिट का टेन परसेंट होता है। दोनों केस में प्रॉफिट एक लाख से ज़्यादा होगा तभी आपको ये टैक्स देना होता है। ये तो बात हो गई इन्वेस्टर के हिसाब से, लेकिन अगर आप एक ट्रेडर हैं तो आप जिस भी इनकम टैक्स की स्लैब में आएंगे उस हिसाब से आपको प्रॉफिट पे टैक्स देना होता है। दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको ये सभी Taxes समझ में आ गए होंगे जो अभी हम करंट में दे रहे हैं। अब हम बात करेंगे कि कैसे आप ये सब चेक कर सकते हैं। सपोज आपने कोई ट्रेड की या आप करना चाहते हैं तो उस पे कितने चार्जेस आपको देने होंगे और आपका प्रॉफिट क्या होगा, ये सभी आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। इसके लिए आपको ज़ेरोधा का ब्रोकरेज कैलकुलेटर देखना पड़ेगा। ब्रोकरेज कैलकुलेटर से आप इक्विटी, करेंसी और कमोडिटी तीनों में आपको क्या चार्जेस पे करने पड़ते हैं पर ट्रेड, वो आप एक बार यहाँ से आइडिया ले सकते हैं। हम क्योंकि इक्विटी ट्रेड करते हैं तो हम इक्विटी में ही देखेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इंट्राडे ट्रेडिंग की। सपोज कीजिए कोई शेयर हम बाई करते हैं फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे और उसको सेल करते हैं फाइव हंड्रेड फाइव रुपीज़ पे, एक परसेंट का प्रॉफिट लेके हंड्रेड क्वांटिटीज। तो ये हमारी जो ट्रेड होगी वो लगभग पचास हज़ार रुपये की ट्रेड हो जाएगी। एनएसई और बीएसई किसी पे भी ये कर सकते हैं। इस केस में हमारा टोटल जो टर्नओवर अमाउंट बनेगा वो बनेगा एक लाख पाँच सौ रुपया। ब्रोकरेज चार्ज देने होंगे thirty point one five rupees, S T T charge देना होगा थर्टीन रुपीज़, जीएसटी हो जाएगा six point zero five rupees, stampduty होगी वन पॉइंट फाइव रुपीज़। और अब अगर हम टोटल टैक्स की बात करते हैं तो ये हो जाता है fifty four point two seven rupees. इस पूरी ट्रेड में हमें प्रॉफिट होगा four hundred forty five point seven three rupees का और हमारा टैक्स जाएगा fifty four point two seven rupees का। कितने भी अमाउंट की ट्रेड आप करते हो इसमें वो सारी डिटेल्स आप डाल के अपने Taxes वगैरह कैलकुलेट कर सकते हैं। आइए अब एक नज़र डालते हैं अगर हम डिलीवरी में कोई ट्रेड लेते हैं तो उस पर क्या चार्जेस हमें देने होते हैं। अगर हम सेम ट्रेड करते हैं तो हमारा जो टर्नओवर अमाउंट सेम रहेगा। ब्रोकरेज चार्जेस ज़ेरोधा नहीं लेता है डिलीवरी में, ये मैंने आपको पहले ही बताया था। stt चार्जेस देने पड़ेंगे हमें वन जीरो वन रुपीज़, जो कि बहुत ज़्यादा है इंट्राडे से। एक्सचेंज ट्रांजैक्शन चार्जेस सेम होंगे इंट्राडे से। जीएसटी काफ़ी कम देना पड़ेगा हमें इंट्राडे के मुकाबले। सेबी चार्जेस सेम होंगे। stampduty चार्जेस जाएंगे सेवन पॉइंट फाइव रुपीज़ और टोटल चार्जेस अगर हम ये देखेंगे तो ये होंगे वन वन टू रुपीज़। डिलीवरी में जो टोटल चार्जेस हैं वो इंट्राडे के रेस्पेक्ट में डबल हो जाते हैं। अगर ये पूरी ट्रेड हम इस हिसाब से करते हैं तो हमें इसमें three eighty seven point three one rupees का प्रॉफिट होगा। यहाँ पे फ्यूचर एंड ऑप्शंस में ट्रेड पे क्या चार्जेस देने होंगे वो भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो देखकर आपको सभी Taxes जो कि एक ट्रेडर और इन्वेस्टर पे करता है उसके बारे में सब पता लग गया होगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें और share market की ऐसी ही जानकारी पाने के लिए चैनल को subscribe करें। अगर आप हमारे साथ जुड़ के ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट के बारे में और ज्यादा जानना चाहते हैं तो हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.